नमस्कार भाइयों, dadadolhadairyfarm में आप सभी का स्वागत है। भाइयों, आज हम आपके सामने एक लीलड़ी जो गौ माता है वो लेकर आए हैं। उसने आज ही अपनी एक नन्ही सी बछड़ी को जन्म दिया है, फीमेल का। भाइयों देख सकते हैं आप, बिल्कुल शांत शांत स्वभाव से जो है ना ये गोमाई के दर्शन जो आप कर रहे हैं, बिल्कुल कोई किसी प्रकार की इसको जो एक अगर हाथ घुमाने में जो सुकून मिलता है, ब्लड प्रेशर बीपी वगैरह जो बीमारियों से भी छुटकारा मिलता है। ये एक बहुत बड़ी जो बात है ग्रंथों में लिखी, उससे आपको बताएंगे। जो ब्रह्मा जी थे, ब्रह्मा जी थे, उनकी एक पुत्री थी जो मानस पुत्री जो थी, वो जब विवाह के योग्य हो गई, जब शादी के लायक हो गई, तब पहले स्वयंवर होते थे, शर्तें रखी जाती थी। उसमें शर्त रखी गई कि जो पूरी सृष्टि की परिक्रमा करके आएगा, जो पूरी सृष्टि की परिक्रमा करेगा उससे इस लड़की का विवाह संपन्न होगा। तो भाइयों कहते हैं, ग्रंथों में लिखा हुआ है, वेदों में जो कहानियां सुनते हैं उनमें बताया गया है, सभी देवी देवता सॉरी सभी देवता जो इंद्र भगवान, जो कार्तिक, कोई अपनी अपनी सवारियां लेकर के निकल पड़ते हैं सृष्टि का भ्रमण करने के लिए, परिक्रमा करने के लिए। सभी को ये लगता है कि मैं उससे आगे निकलूंगा, मेरे से, क्योंकि वो बहुत अत्यधिक सुंदर थी, शील थी। लेकिन होता क्या है, उसकी शादी गौतम ऋषि जी से हो जाती है। गौतम ऋषि जो हुए उनसे होती है। अब सबसे पहले गौतम ऋषि आया तो ब्रह्मा जी ने पूछा कि आप परिक्रमा करके आए हो सृष्टि का? उन्होंने कहा जी सृष्टि की तो परिक्रमा मैंने नहीं की। तो बोले शर्त थी। तो उन्होंने अपने इस प्रश्न में एक जवाब दिया कि एक मैं जा रहा था, रास्ते में मेरे को एक गो माई, गो माता जो है ना अपने बच्चे को जन्म दे रही थी, अपने बच्चे को जन्म दे रही थी। तो जो ही गर्भ से जब बच्चा बाहर आता है योनि द्वार से, तो उसका सिर निकला हुआ था। तो वो जो समय काल होता है, गौ माता का इधर सिर और एक जो है ना माता जो छोटी सी नन्ही सी जो बाहर आ रही है उसका जो सिर, तो दो मुख मंडल हो जाते उस टाइम, दो मुख थे उसकी। उन्होंने गौतम ऋषि ने गौ माता की उस टाइम काल में परिक्रमा की और वो लौट आता। तो उन्होंने ये बताया कि मैंने ऐसे ऐसे गौ माता की परिक्रमा दी। तो भाइयों, मेरा कहने का अर्थ ये है कि एक पूरी सृष्टि की परिक्रमा के बराबर हमारी गौ माता जब अपने शिशु को जन्म देती है, जन्म काल के उपरांत अगर कोई व्यक्ति उस गौ माता की परिक्रमा देता है तो वो एक पूरी सृष्टि के परिक्रमा देने के बराबर महत्व माना गया है। ये हमारी जो गोमाता है, इसीलिए इसके अंदर हमारे 36 करोड़ देवी देवता जो बोलते हैं सनातन धर्म में, वो सब इसमें मौजूद होते हैं गोमाता में, इसलिए इसको अहम दर्जा है। ये हमारा साक्षात्कार, मैं पीछे भी कहता हूँ, हमारी गौ देवी है। ये सभी को लगभग पता है, जो बुजुर्ग हैं वीडियो को देख रहे हैं, बड़े-बड़े जो भाई काफ़ी समझदार हैं जो देख रहे हैं, उनको इस बात से पूरे अवगत हैं वो, क्योंकि और लंबा चैप्टर है इसमें, जैसे भाई इंद्र भगवान ने क्या किया क्या नहीं किया वो अलग बातें हैं। तो मेरा कहने का अर्थ ये है कि गौ माता जब अपने बच्चे को जन्म दे रही होती है तो उसकी परिक्रमा अवश्य लगाएं, जो अपने जीवन काल में कष्टों को दूर कर सकती है। जब गौ माता, आप एक चीज ध्यान देने योग्य है, जब गौ माता बोलती है तो ध्यान से सुने, आपको इस वीडियो में भी सुनने को आ रहा होगा। जब आप एक केंद्रित होकर के इस की आवाज को सुनेंगे तो इसके मुखमंडल से निकलने वाली ध्वनि माँ शब्द का उच्चारण करती है। माँ शब्द का उच्चारण इसके मुखमंडल से निकलने वाली ध्वनि उच्चारण करती है। भाइयों, हमारे जीवन काल में जितनी बातें बताई जाए उतनी कम है, जितनी बातें पढ़ी जाएं ग्रंथों से उठा करके वो कम है, जितनी जानकारियां जुटाई जाए वो कम है। अब मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा। ये आपका dadadolhadairyfarm मैड़ा गांव चरखी दादरी जिला हरियाणा में होता है। मेरे मोबाइल नंबर जो स्क्रीन पे चल रहे हैं, आप इससे जानकारी। ये एक लीलड़ी गौ माता है, जो गिर गौ माता है, उसने अपनी एक नन्ही सी बछड़ी को, परी को जन्म दिया है। जो आप इसको बछड़ी को भी देख सकते हैं। इसके कान जो खूबी एक गिर नस्ल में बताई जाती हैं, जो होती हैं, जो आप देख सकते हैं। <coughs> बिल्कुल भाइयों, इनकी जो लीलड़ी का क्या है, लीलड़ी में जो पैर, चारों पैर होते हैं घुटने तक, ये एक नीला कलर लिए हुए जो लील, ये ऊपर से सफ़ेद छोड़े जो लाल इसमें वो होते हैं धब्बे से, जो आप देख, दूसरी बार इसने अपनी बच्ची को, बेटी को जन्म दिया है। जो गिर में इसका हेड जो देख सकते हैं, सिर जो है ना, ये पीछे को ऊपर से बीच से उभरा हुआ भाग भी पीछे दबा हुआ, इसकी जो बॉडी की बनावट होती है उसके बारे में आप जानते ही हैं। इसका अच्छा हम्ब, पहली बार इसने पहले इलेक्ट्रिशियन में जो है ना बारह प्लस दूध दिया हुआ है। अब की बार इसने आज ही अपनी नन्ही सी बेटी को जन्म दिया है। अगर कोई भाई इसको के लिए जानकारी चाहता है तो वो जो है ना इच्छुक हो अपने कांटेक्ट कर सकता है, whatsapp पे भी, कॉल पे भी। ये भाइयों बिल्कुल शांत, आज थोड़ा सा अपने आपको सभी को पता है, जब बच्चे को जन्म देती है गोमाई तो थोड़ा सा अपना एक चिड़चिड़ापन जो स्वभाव फिर भी कर लेती है। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें। आपका ये dadadolhadairyfarm में इन गौ माताओं से घी प्राप्त किया जाता है, जो हम अपना इसको सेल भी करते हैं घी को। कुछ गौ माताएं भी सेल कर देते हैं जो दूध के लिए। भाइयों देख सकते हैं आप। धन्यवाद, धन्यवाद।